हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 की गणित की एक नए अध्याय की शुरुआत करने वाले प्यारे बच्चों। आज की लेक्चर में हम लोग बात करेंगे प्रश्नावली 13.1 का शुरू से लेके सभी सवालों को, शुरू से लेके अंत तक सभी सवालों का अध्ययन करेंगे। प्यारे बच्चों क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे सबसे फर्स्ट सवाल आपको दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना क्या करा कि दो घन जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौसठ सेमी क्यूब है, संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, तो इससे प्राप्त घन आपका क्या है, आयतन आपको बताना है। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा क्या कर रहा है कि दो घन मिलाकर, प्रश्न नंबर एक आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा है, क्या कर रहा है कि दो घन को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है और जो ठोस बनाया गया है वो ठोस घनाभनुमा है। क्या है प्यारे बच्चों, घनाभनुमा है। तो उस घनाभ का मुझे क्या बताना है, पृष्ठीय आयतन बताना है। तो प्यारे बच्चों सबसे पहले अगर मैं बताऊं कि इस घन का आयतन, तो अगर मैं मानूं कि इस घन की जो भुजा है वो x है, ये घन और इस घन, तो इस घन की भी भुजा x हो जाएगी। क्यों? क्योंकि दोनों घनों का आयतन आपस में समान है। तो लिखेंगे दिया क्या है, दिया ये है आपको कि प्रत्येक घन का आयतन, प्रत्येक घन का आयतन बराबर दिया है चौसठ सेमी क्यूब। कितना है, चौसठ सेमी क्यूब। और माना घन की प्रत्येक भुजा x है, माना घन की घन की प्रत्येक भुजा x, प्रत्येक भुजा क्या है, x। और ज्ञात क्या करना है प्यारे बच्चों, ज्ञात करना है घनाभ का पृष्ठीय आयतन, घनाभ का पृष्ठीय आयतन। ध्यान से देखिएगा, पृष्ठीय आयतन तो हम कह सकते हैं ये क्वेश्चन मार्क। अब क्या होता है ध्यान से समझिए कि यहां पर नियम ये होता है प्यारे बच्चों कि अब हम घन का आयतन जानते हैं। क्या जानते हैं कि घन का आयतन होता है भुजा का क्यूब। तो ध्यान से देखिएगा कि हम जानते हैं घन का आयतन, घन का आयतन बराबर होता है भुजा का क्यूब। क्या होता है, भुजा का क्यूब। अब आपने भुजा क्या माना, x माना है, तो भुजा के स्थान पे क्या हो जाएगा, यहाँ x का क्यूब हो जाएगा। और घन का आयतन, घन का आयतन दिया है चौसठ। ध्यान से देखिए, अब यहां से क्यूब हटाएंगे तो यहां क्या लग जाएगा, क्यूब रूट लग जाएगा प्यारे बच्चों। और ये x, क्यूब रूट का मतलब होता है इसका घनमूल निकालेंगे तो घनमूल निकाल लेंगे तो कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, चार।
यानी x की वैल्यू आ गई चार सेंटीमीटर। यानी कहने का मतलब है कि ये जो घन की भुजा है, प्रत्येक घन की भुजा चार सेमी है। ध्यान से देखना, ये चार होगा तो ये भी चार होगा, ये भी चार होगा, ध्यान से। तो घन की जो भुजाएं हैं वो चार सेंटीमीटर होगी ही होगी, ये भी क्या होगी, चार सेंटीमीटर। सब प्रत्येक भुजाएं चार सेंटीमीटर। अब सोचो अगर ये चार है तो ये भी चार होगा। अगर इन दोनों घनों को जोड़ा गया है प्यारे बच्चों, इन दोनों घनों को जोड़ा है, ये भुजा और ये भुजा दोनों मिलकर ये वाली भुजा तैयार हुई, तो ये चार और ये भी चार, चार चार मिलके कितने हो गए प्यारे बच्चों, आठ सेंटीमीटर। यानी ये घनाभ की लंबाई है, ये घनाभ की लंबाई है और चौड़ाई तो वही है प्यारे बच्चों। इस बार देखिए ये जो ऊंचाई है यहां से लेके यहां तक की ऊंचाई तो आपकी वही है चार सेंटीमीटर, और बल्कि ये चौड़ाई भी वही है, चौड़ाई नहीं बदला है, केवल लंबाई बदली थी। यानी हम कह सकते हैं कि घनाभ का पृष्ठीय आयतन, ये लंबाई है, ध्यान से देखिए, तो अब हम ज्ञात कर रहे हैं घनाभ का पृष्ठीय आयतन, घनाभ का पृष्ठीय आयतन का फार्मूला क्या होता है, ध्यान से देखिए, बराबर दो क्या होता है, घनाभ का पृष्ठीय आयतन का फार्मूला होता है बराबर दो, लंबाई चौड़ाई, चौड़ाई ऊंचाई, ऊंचाई लंबाई, ये होता है। ध्यान से देखिए अब क्या होता है, दो, लंबाई की वैल्यू कितनी है, आठ है, गुणे चौड़ाई, चौड़ाई कितनी है, चार है, प्लस फिर चौड़ाई चार है, ऊंचाई भी चार है। यहाँ देखिए ऊंचाई ये चार है, चौड़ाई ये है, ऊंचाई प्लस लंबाई, ऊंचाई कितनी है, चार है और लंबाई कितनी है, आठ है। इन्हीं को हल करना है। दो, आठ चौके कितना हो जाएगा, बत्तीस, चार चौके सोलह और चार अठे बत्तीस, ठीक है। तो बत्तीस बत्तीस चौसठ हो जाएगा, चौसठ छह सत्तर दस अस्सी हो जाएगा, तो दो गुणे अस्सी बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ साठ सेमी क्यूब। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका जो घनाभ का पृष्ठीय आयतन होता है वो आ जाएगा 160 सेमी क्यूब आएगा, ठीक। सॉरी प्यारे बच्चों, आपसे आयतन नहीं, यहाँ आयतन नहीं बल्कि क्या पूछा, पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल होना चाहिए। हम लोग आयतन बार बार कर रहे थे, पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो यहाँ मात्रक बदल जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। यहाँ भी आप लोग कैंसिल करके पृष्ठीय क्षेत्रफल कर लीजिएगा, ठीक। ये आपसे पूछा है। चलिए, तो आप इसका चाहो तो एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। घनाभ का आयतन दिया था, घनाभ का आयतन से हमने भुजा निकाला और वहां से घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल लिए। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करते हैं आगे के प्रश्नों की। तो गाइस हमारा दूसरा सवाल स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कर रहा है कि कोई बर्तन एक खोखले अर्धगोले आकार का है, कोई ये बर्तन है जो ये खोखला अर्धगोला है, जिसके ऊपर एक खोखला बेलन अध्यारोपित है। यानी कहने का मतलब है कि ये आपके पास खोखला अर्धगोला हो गया, इसके ऊपर हम लोग क्या रख दे, एक बेलन अध्यारोपित कर दे, बेलन रख दे। यही आपका यहां मैंने बनाया है, ध्यान से देखिए। आगे क्या कर रहा है, अर्धगोले का व्यास मतलब यहां से लेके यहां तक की टोटल दूरी जो है चौदह सेंटीमीटर है, मतलब यहां से लेके, जब व्यास चौदह है प्यारे बच्चों तो त्रिज्या सात सेंटीमीटर हो जाएगी, आपको ध्यान देना है। आगे करा, और बर्तन की कुल ऊंचाई, बर्तन की कुल ऊंचाई तेरह है। आगे करा, तो इस बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है प्यारे बच्चों? आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो चलिए हम लोग आसानी से ज्ञात करेंगे क्या होता है। देखिए क्या बात होता है कि इस बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल, सबसे पहले अगर मुझे बर्तन का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है तो इसमें बेलन है और अर्ध आपका अर्धगोला है, बेलन है और अर्धगोला है। तो प्यारे बच्चों गोले का जो क्षेत्रफल होता है, ध्यान से देखिए, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है फोर पाई आर स्क्वायर. अब अर्धगोले की बात आएगी तो अर्धगोले का क्या हो जाएगा, अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल तो आधा हो जाएगा, चार का आधा दो, तो दो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। समझिए जरा सा। और जो बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, उसका फार्मूला होता है टू पाई आर एच होता है। ठीक, अब पूरे खिलौने का क्षेत्रफल चाहिए तो पूरे खिलौने के क्षेत्रफल में बेलन और अर्धगोला दोनों है तो दोनों को जोड़ देंगे। ठीक, तो समझिए अब पूरे पात्र की ऊंचाई तेरह है, अगर मुझे केवल बेलन भाग की ऊंचाई चाहिए तो यहां से लेके यहां तक तो सात है प्यारे बच्चों, यहां से लेके यहां तक का सात है, तो तेरह में से सात माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, छह सेंटीमीटर। समझ रहे हैं, यानी बेलन की ऊंचाई छह सेंटीमीटर आ जाएगी। चलिए अब हम शुरुआत करेंगे सवाल की, इसको मूव करते हैं, आपको बहुत ही आसान भाषा में हम लोग इसको हल करेंगे। क्या पूछा है, पूरे खिलौने का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो बिल्कुल निकालेंगे। तो लिखिए खिलौने का, क्या, खिलौने का आंतरिक, खिलौने का आंतरिक पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या हो जाएगा, इसमें दो है, एक अर्धगोला है एक बेलन है, तो लिखेंगे बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस, प्लस क्या हो जाएगा, अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, प्लस क्या हो जाएगा, अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब ध्यान से देखिए, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल मैंने अभी बताया कितना है प्यारे बच्चों, टू पाई आर एच, और अर्धगोले का कितना है, टू पाई आर स्क्वायर. अब ध्यान से देखिए, दोनों में two pi r, two pi r common है, तो टू पाई आर कॉमन ले लेते हैं। यहाँ क्या बच जाएगा, एच, और यहाँ एक को आर बच जाएगा, एच प्लस आर. चलिए वैल्यू रखते हैं, टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात और त्रिज्या यहाँ दी गई देखिए सात सेंटीमीटर, सात, फिर एच बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई कितनी प्यारे बच्चों, छह छह, फिर यहाँ सात आ जाएगा। ये सात से सात कैंसिल होगा, बाईस दुनिया आ जाएगा चौवालीस गुणे छह सत्ते बयालीस। अब चौवालीस गुणे बयालीस कर लेंगे, जो भी इसका आंसर आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो गुणा करेंगे तो लगभग लगभग आपका पांच सौ बहत्तर आएगा, पांच सौ बहत्तर सेमी वर्ग। इस प्रकार आपका ये सेकंड नंबर प्रश्न क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बातें करेंगे प्रश्न नंबर तीन की। तो गाइस ध्यान से देखिएगा, प्रश्न नंबर तीन आपसे क्या कर रहा है, एक खिलौने की त्रिज्या तीन दशमलव पांच वाले एक शंकु का आकार है। मतलब ये खिलौना है पूरा जो कि शंकु आकार की है और इसकी जो त्रिज्या है वो तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर पहले से दिया है। यानी अगर हम लिखना चाहें तो ये बात जरूर लिख देंगे कि जो शंकु की त्रिज्या है, शंकु की त्रिज्या तीन दशमलव पांच सेंटीमीटर है। आगे कह रहा है उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोला अध्यारोपित है। उसी त्रिज्या वाला शंकु, जो शंकु की जो त्रिज्या थी उसी त्रिज्या का एक अर्धगोला इसी शंकु पे अध्यारोपित है, शंकु पे लगा हुआ है। आगे कह रहा है अतः आगे कह रहा है इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई पंद्रह दशमलव पांच सेंटीमीटर है, मानी यहां से लेके यहां तक की ऊंचाई पंद्रह दशमलव पांच सेंटीमीटर दिया है। आगे कह रहा कि खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो खिलौने का संपूर्ण की बात आई तो शंकु और अर्धगोला दोनों का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकाल के जोड़ देंगे, खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल मिल जाएगा। पहले आप ये बताओ पूरी टोटल ऊंचाई यहां से लेके यहां तक का पंद्रह दशमलव पांच है, भाई ये इतना तीन दशमलव पांच है, तो बचा हुआ जो होगा यहां से लेके यहां तक की, तो पंद्रह दशमलव पांच माइनस तीन दशमलव पांच कर दें तो माइनस तीन दशमलव पांच कर देंगे तो भैया बारह आ जाए, कितना आ जाएगा बारह। मतलब कहने का मतलब है जो शंकु की ऊंचाई है वो कितनी है, बारह है, यानी कहने का मतलब यहां से यहां तक की ऊंचाई बारह है, ठीक।
अब आप यहां ध्यान से देखना है, ठीक, एक बात आप समझो कि मुझे इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल चाहिए, तो उसमें शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल जरूरत है। तो शंकु का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला होता है वो पड़ोसी तो उन्हें बताया नहीं था, आपको पता होना चाहिए कि पाई आर एल होता है, जहां आर त्रिज्या होती है, एल तिर्यक ऊंचाई होती है। अब जब एल न दिया हो तो एल बराबर होता है अंडर रूट में आर का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर, तो इसकी जरूरत पड़ेगी तो हम निकालेंगे एल। देखिए आर यहां आपको दिया है पहले से ही, कितना दिया गया है तीन दशमलव पांच, कितना है तीन दशमलव पांच, ठीक, का स्क्वायर कर देंगे, ठीक, प्लस एच, एच की वैल्यू आपको दी गई कितना बारह का स्क्वायर कर देंगे, फिर क्या लगा देंगे अंडर रूट लगा देंगे, ठीक। अब ध्यान से देखिए, अब चाहो तो आप इन्हें हटा के क्या लगा देंगे बटे दस। अब 35 का क्या करेंगे प्यारे बच्चों वर्ग करेंगे, तो 35 का वर्ग करेंगे तो भाई 35 गुणे 35 कीजिएगा आप, तो कितना आएगा पांच पच्चीस पच्चीस, पांच तेईस पंद्रह, पंद्रह दो कितने हो जाएंगे सत्रह, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन त्रिक का नौ एक दस, जोड़ दीजिए पांच सात पांच बारह, एक दो, ये बारह सौ पच्चीस, बारह सौ पच्चीस और दस का वर्ग करेंगे तो सौ आ जाएगा, ठीक, प्लस बारह का वर्ग करेंगे तो एक सौ चौवालीस बटे एक कर लीजिए, लसा पर हल कर डालिए तो ये बारह सौ पच्चीस आएगा, प्लस इनका गुणा यहाँ कर देंगे तो आ जाएगा चौ एक सौ चौवालीस डबल जीरो और बटे कितना हो जाएगा सौ। अगर प्यारे बच्चों इनको हम जोड़ते हैं तो इनको जोड़ेंगे क्या आ जाएगा, ध्यान से देखिए, इनको जोड़ेंगे तो लास्ट में पांच आएगा, फिर दो आएगा, फिर चार दो छह हो जाएगा, दो, ठीक, चार दो कितने हो गए देखिए, दो और पांच यहाँ कवर हुए, चार दो छह, चार एक पांच, और यहाँ आ जाएगा एक, पंद्रह छह सौ पच्चीस बटे कितना हो जाएगा सौ। अब हम इनका वर्गमूल निकालेंगे तो पंद्रह छह सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालेंगे प्यारे बच्चों तो कितना आएगा, ध्यान से देखिए। इसका जब हम वर्गमूल निकालेंगे तो इसका 125 आएगा और 100 का वर्गमूल 10, भाग देंगे तो बारह दशमलव पांच आ जाएगा। कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों बारह दशमलव पांच सेंटीमीटर। ये एल की वैल्यू आई। तिर्यक ऊंचाई आपको मिल गई बारह दशमलव पांच सेंटीमीटर, यानी कहने का मतलब है यहां से लेके यहां तक की तिर्यक ऊंचाई होती है जो कि बारह दशमलव पांच मिला। ठीक, क्या इतनी बात क्लियर हुई? कैसे आपने निकाला? आर की वैल्यू आपको दिया गया था यहां से, यहां से हमने प्राप्त किया और एच की वैल्यू यहां से रखा बारह, हल कर डाले तो ये चीजें आ गई, एल की वैल्यू बारह दशमलव पांच। अब हम पूरे खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए तैयार हैं। तो क्या खिलौने का, क्या खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, दो भाग है, एक अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस क्या हो जाएगा शंकु का, ठीक, तो प्लस शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल। चलिए अर्धगोले का होता है टू पाई आर स्क्वायर और शंकु का होता है पाई आर एल। वैल्यू रख दीजिए सबकी, टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर, आर आपके पास है तीन दशमलव पाँच गुणे तीन दशमलव पाँच, क्यों दो बार गुणा किया गया क्योंकि स्क्वायर है, प्लस पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की वैल्यू तीन दशमलव पाँच और एल, एल की वैल्यू बारह दशमलव पाँच। ध्यान से देखिए, अब हम क्या करते हैं, ये, ये पॉइंट कटा के बटे दस लगा दे, ये पॉइंट कटा के बटे दस और ये पॉइंट कटा के बटे दस, ये पॉइंट कटा के बटे दस लगा दिए, ठीक। अब जो कैंसिल हो रहा है आप उनको कैंसिल कर डालिए, सात इक्के सात, सात पच्चे पैंतीस, पाँच इक्के पाँच, पाँच दूनी दस और ये दो से दो कैंसिल हो गए, ठीक। अब ध्यान दीजिए, ग्यारह दूनी बाईस, यहाँ पाँच दूनी कितने हो जाएंगे दस, पाँच इक्के पाँच, पाँच सते पैंतीस, यानी ग्यारह सते सतहत्तर, इधर सतहत्तर बचा है प्लस इधर देखिए सात पचे पैंतीस, पाँच इक्के पाँच, पाँच दूनी दस, दो ग्यारह में बाईस, यहाँ ग्यारह बचा है, ठीक। आ जाइए ध्यान से देखिए, ग्यारह गुणे एक सौ पच्चीस बटे दस, ये भी कटेगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और यहाँ दो पंचे दस, ठीक, ये हो गए। अब क्या करना है, सतहत्तर प्लस ग्यारह का गुणा पच्चीस से करेंगे तो ग्यारह पच्चे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस, पाँच सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर बटे दो, एक, एक दो का लस ले लेंगे तो दो का गुणा यहाँ करेंगे तो दो सत्ते चौदह, दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह, ये दो सौ पचहत्तर जोड़ दीजिए तो पाँच और चार प्लस करेंगे नौ, पाँच सात बारह, दो एक तीन एक चार बटे दो, तो लगभग अगर हम चार सौ उनतीस से में दो का क्या कर दे भाग दे दें तो दो सौ चौदह दशमलव पाँच आएगा, तो दो सौ चौदह दशमलव पाँच सेमी वर्ग आएगा इसका क्षेत्रफल। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका ये तीसरा नंबर भी क्या हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है। केवल आपको चित्र में ध्यान देना है कि इस शंकु का क्षेत्रफल और अर्धगोले का क्षेत्रफल निकाल के ऐड करना है बस। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बातें करते हैं अगले प्रश्न की। तो गाइज आपका चौथा प्रश्न स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कर रहा है, भुजा सात सेंटीमीटर वाले एक घनकार कोई ब्लॉक है, कोई घनाकार कोई ब्लॉक है जिसकी भुजाएं सात सेंटीमीटर है, जैसा कि आपकी आकृति में मैंने बनाया है, यानी मैं बनाया हूं, आपको दिखाई पड़ रहा है प्यारे बच्चों। आगे क्या करा है, उसके ऊपर एक कोई अर्धगोला रखा हुआ है, इसके ऊपर कोई ये एक अर्धगोला रखा है। आगे ध्यान से देखिएगा, आगे क्या कर रहा है कि कोई एक अर्धगोला रखा है और अर्धगोले की अधिकतम व्यास क्या हो सकती है। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, जो अर्धगोले का अधिकतम व्यास हो सकता है वो कितना हो सकता है। अर्धगोले की अधिकतम व्यास अगर हम बात करें तो ये लाइन होगी जो कि घन की भुजा के बराबर है, अर्थात हम कह सकते हैं कि अर्धगोले का अधिकतम व्यास घन की भुजा के बराबर होगा। फर्स्ट प्रश्न का जवाब हम यही दे दें कि अर्धगोले का व्यास, अर्धगोले का अधिकतम व्यास, अधिकतम व्यास घन की भुजा के क्या होगी, बराबर होगी। अधिकतम व्यास बराबर क्या होगा, घन की भुजा, घन की भुजा, समझे आप, यानी सात सेंटीमीटर। अब आगे क्या करा है, इस प्रकार बने ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यानी इस प्रकार जो ये ठोस बना है, ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना। बिल्कुल हम आसानी से ज्ञात करेंगे, ध्यान से देखिए। ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसमें तीन प्रोसेस, तीन जगह आपको समझना है। सबसे पहले तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, चलिए घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस ये जो अर्धगोले रखे हैं इनका अर्धगोले का क्षेत्रफल। अब एक बात आपको यहां से ध्यान दो, अर्धगोला जो आपने रखा है प्यारे बच्चों, वो अर्धगोला का जो ये आधार वाला भाग है, ये भाग इसमें नहीं है। अर्धगोला जो आपने रखा है वो अर्धगोला का एक भाग इसमें नहीं है, यानी हम कह देंगे माइनस अर्धगोले के, अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल। आप समझो कि ये आपका ऐसे ये नुमा अर्धगोला होता है, तो ये चीज तो है ही नहीं, ये चीज इसमें नहीं है, इसको हम घटा देंगे। तो प्यारे बच्चों अब आगे क्या हो जाएगा, घनाभ का क्षेत्रफल होता है छह गुणे भुजा का वर्ग, छह गुणे भुजा का वर्ग, ध्यान से देखिएगा। फिर आगे प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर, और अर्धगोले के आधार का, ये आधार एक वृत्त हो जाता है, वृत्त का क्षेत्रफल होता है pi r square, two pi r में से एक को घट जाएगा तो छह गुणे भुजा कितना है सात, तो सात का वर्ग प्लस यहाँ टू पाई आर में से पाई आर स्क्वायर घट जाएगा तो केवल पाई आर स्क्वायर बचेगा। चलिए वैल्यू रखते हैं, छह गुणे सात का वर्ग करेंगे उनचास प्लस पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर आर अब ध्यान से देखना, व्यास कितनी थी, सात थी, तो आर कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, आर हो जाएगी सात बटे दो, तो यहाँ सात बटे दो गुणे सात बटे दो, देखिए ये सात सात से कैंसिल, दो ग्यारह में बाईस आ जाएंगे, ग्यारह सते सतहत्तर और यहाँ छह नौ चौवन, छह चौके चौबीस, चौबीस पांच उनतीस, दो सौ चौरानवे प्लस ग्यारह सते सतहत्तर बटे दो हो जाएगा। ठीक, आप चाहो तो लसा पर लेके इनको आगे हल कर सकते हैं। क्या करेंगे, दो का गुणा करेंगे तो दो चौके आठ आएगा, दो का गुणा नौ में करेंगे दो नौ अठारह आएगा, फिर दो दूनी चार एक पांच, पांच सौ अट्ठासी प्लस क्या हो जाएगा सतहत्तर पूरे के बटे दो, जोड़ दीजिए अब आठ सात पंद्रह, आठ सात पंद्रह एक सोलह, पांच एक छह, छह सौ पैंसठ बटे दो, भाग देंगे तो दो त्याई छह, दो त्याई छह, दो दूनी चार, दो पंचे दस, तीन सौ बत्तीस दशमलव पांच सेमी वर्ग इस प्रश्न का क्या होगा, जवाब होगा। आप चाहो तो ध्यान से समझिए प्यारे बच्चों, केवल आपको समझना है कि घनाभ पे कोई अर्धगोला रखा है जिसकी अर्धगोले का जो व्यास आधार का तल है वो नहीं है, तो घनाभ का क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल माइनस अर्धगोले अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल, बस यही लगा के हमको हल करना है प्यारे बच्चों। इस प्रकार आपका चौथा कंप्लीट हो जाता है। अब आते हैं हम पांचवे की तरफ, ध्यान से देखिए। अब पांचवा क्या है, पांचवे में यह है प्यारे बच्चों कि जो ये अर्धगोला ऊपर रखा था वो अर्धगोला इस बार काट के बाहर निकाल लिया गया है। ऐसे ये घनाभ हो गया, घनाभ में से अर्धगोले को काट कर बाहर कर लिए, तब क्या क्षेत्रफल होगा भाई? बिल्कुल आसान सा प्रश्न है, बिल्कुल आसान सा, ध्यान से समझो। अगर आप किसी घनाभ के फलक में से अर्धगोला काट कर निकालते हैं तो अर्धगोले का डिजाइन ऊपर बन जाता है, तो अर्धगोला उसमें बना ना, उस घनाभ की डिजाइन में अर्धगोला बना, तो भाई अर्धगोले का क्षेत्रफल घनाभ का क्षेत्रफल दोनों ऐड हो जाएगा। जैसे मैंने कहा कि आप लोग कभी आइसक्रीम खाए होंगे तो आइसक्रीम जो चारकोल वाली आती है उसमें से जब किसी से काट कर बाहर निकाल लिया जाता है तो भाई उसकी डिजाइन उसमें बन जाती है ना, उतना जगह तो हो जाता है, तो वो क्षेत्रफल उसी में ऐड हो जाएगा। तो ध्यान से देखिए, तो पांचवें सवाल में आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, मैंने बिना पढ़े सवाल को बताना स्टार्ट किया पहले बच्चों। पांचवा क्या करा, एक घनाकार ब्लॉक है जिसके फलक के अंदर की ओर एक अर्धगोला काटकर गड्ढा बनाया गया है। अर्धगोले का व्यास घन के किनारे के बराबर है। जो ये अर्धगोला का व्यास है वो घन के किनारा के बराबर है, इस बात को ध्यान देना है। अर्धगोले का व्यास बराबर घन का किनारा, घन का किनारा, इस बात को ध्यान देना है आपको। आगे कर रहे हैं तो शेष ठोस पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो बिल्कुल हम ज्ञात कर पाएंगे, शेष ठोस पृष्ठीय क्षेत्रफल हम लोग आराम से ज्ञात कर लेंगे। तो चलिए, अब ये जो आप अर्धगोला काट के बाहर कर दिए तब तो शेष ठोस का क्षेत्रफल, शेष ठोस का क्षेत्रफल, तो ध्यान से देखिएगा, शेष ठोस का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होगा घनाभ का क्षेत्रफल, किसका होगा, घनाभ का क्षेत्रफल, ठीक, और प्लस क्या हो जाएगा, प्लस अर्धगोले का क्षेत्रफल, किसका हो जाएगा, अर्धगोले का क्षेत्रफल, और माइनस हो जाएगा अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल, वो जो एक भाग काट के बाहर निकाल लिए हो प्यारे बच्चों, तो अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल, अर्धगोले के आधार का क्षेत्रफल, इस बात को ध्यान दीजिए। चलिए अब क्या करेंगे भाई, घनाभ का क्षेत्रफल, घनाभ का क्षेत्रफल होता है छह गुणे भुजा का वर्ग होता है, ठीक, और प्लस अर्धगोले का तो टू पाई आर स्क्वायर, और अर्धगोले का आधार कितना, आधार का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, घटा दीजिए, और छह गुणे भुजा, भुजा कितना है ए मान के रखे हो तो प्लस वहां घटाएंगे तो पाई आर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक। अब क्या बोला था कि जो घनाभ का जो अर्धगोले का जो व्यास है वो घन के किनारा के बराबर है, तो जब घन के किनारा के बराबर है तो कह सकते हैं कि अर्धगोले की जो त्रिज्या होगी वो घन के किनारा का आधा हो जाएगा, तो इस बात को ध्यान देना। तो ये छह ए स्क्वायर प्लस पाई आर के स्थान पे ए बटे दो का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, तो छह ए स्क्वायर पाई ए स्क्वायर बटे कितना आ जाएगा चार। इस प्रकार आपका ये आंसर आ जाएगा, आपका यहाँ कंप्लीट होता है। आप सोच रहे होंगे कि ए बटे दो कहां से आया, आर जो है व्यास का आधा होता है, तो अर्धगोले का व्यास घन का किनारा यानी ए के बराबर है, तो भाई व्यास जब ए है तो त्रिज्या ए बटे दो हो जाएगी। इस प्रकार आपका यहाँ ये प्रश्न क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। चौथा भी और पांचवा दोनों प्रश्न कंप्लीट होते हैं। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, छठवें की। तो गाइस छठा प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कर रहा है कि संलग्न चित्र में दवा का एक कैप्सूल एक बेलन के आकार का है। देखिए ये कर रहा है आगे, जिसके दोनों सिरों पर एक अर्धगोला लगा हुआ है, इसके एक सिरा और ये दूसरा सिरा दोनों पर अर्धगोला लगा हुआ है। पूरे कैप्सूल की लंबाई 14 मिलीमीटर है, पूरे कैप्सूल की लंबाई 14 मिलीमीटर है। यदि इसका जो व्यास है वो 5 मिलीमीटर है, मतलब यहां से अगर व्यास 5 मिलीमीटर है प्यारे बच्चों तो त्रिज्या अढ़ाई मिलीमीटर हो जाएगी, मतलब 2.5। तो ध्यान से देखिएगा, अगर व्यास 5 मिलीमीटर है तो त्रिज्या जो होती है वो व्यास का आधा होती है, मतलब पांच बटे दो मिलीमीटर हो जाएगा। अब सोचिए, यानी कहने का मतलब है अब आगे कह रहा है आपका सवाल कि पूरे दवाई का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करो। तो भाई दवाई में क्या आ जाएगा, ये एक अर्धगोला आएगा, दो अर्धगोला, साथ में एक बेलन। तो क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, दो अर्धगोले का क्षेत्रफल प्लस क्या हो जाएगा, बेलन का क्षेत्रफल, यही होगा। दो अर्धगोले का क्षेत्रफल प्लस क्या हो जाएगा, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। ठीक, तो ध्यान से देखिए क्या होता है कि भाई दो अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल तो निकालेंगे, परंतु उसके लिए मुझे क्या चाहिए, वो तो निकल जाएगा, परंतु एच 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 कैसे मिलेगा भाई? देखो यहां से लेके यहां तक का दो दशमलव पांच है और यहां से लेके यहां तक का दो, केवल मुझे यहां से लेके यहां तक तो भाई पूरा चौदह है, अढ़ाई इधर अढ़ाई इधर, अढ़ाई अढ़ाई में से पांच, अढ़ाई अढ़ाई पांच, यानी भाई चौदह माइनस अगर पांच मिलीमीटर कर दें तो टोटल जो एच की लंबाई होती है वो हमको प्राप्त हो जाएगा बराबर नौ मिलीमीटर। समझे कि नहीं ये बात आप समझे भाई? अर्धगोले की त्रिज्या अढ़ाई इधर कम होगा, अढ़ाई इधर कम हो जाएगा, तो चौदह में से पांच कम हो जाएगा, नौ हो जाएगा। अब आपका आराम से पूरे कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे। आइए ध्यान से देखते हैं। तो कैप्सूल का कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो कैप्सूल का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला होगा वो होगा दो अर्धगोले का क्षेत्रफल, दो अर्धगोले का क्षेत्रफल, अर्धगोले का क्षेत्रफल और प्लस क्या हो जाएगा, बेलन का क्षेत्रफल, बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल। ठीक, ध्यान से देखिए, अब दो गुणे अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है टू पाई आर स्क्वायर और बेलन का होता है two pi R H. Value रखिए दो गुणे दो गुणे पाई की वैल्यू बाईस बटे सात आर, आर यहां देखिए आपने प्राप्त किया कितना, पांच बटे दो गुणे पांच बटे दो और प्लस टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की वैल्यू कितनी है पांच, कितनी है प्यारे बच्चों पांच है, नहीं पांच बटे दो है, और एच, एच कितना नौ है। ठीक, अब इसी को हल करना है आपको बस, तो इसको इसको मिला जुला के आपको क्या करना पड़ेगा, हल करना पड़ेगा प्यारे बच्चों। देखिए ये दो, ये दो, ये दो कैंसिल हो जाएगा और ये दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा। ठीक, अब आपके सामने कितना बचेगा, बाईस पंचे एक सौ दस गुणे पांच बटे सात प्लस यहाँ कितना बचेगा, बाईस पंचे एक सौ दस गुणे नौ बटे सात। चलिए पांच का गुणा करते हैं, पांच जीरो में जीरो, पांच एक के पांच, पांच एक के पांच, पांच सौ पचास बटे सात। यहाँ गुणा करेंगे तो नौ जीरो में जीरो, नौ एक के नौ, नौ के नौ, नौ सौ नब्बे बटे सात। जोड़ देते हैं प्यारे बच्चों, भाई जोड़ देंगे तो लास्ट में जीरो आएगा, नौ पाँच चौदह, नौ पाँच चौदह एक पंद्रह, पंद्रह सौ चालीस बटे सात। आप भाग देना चाहो तो भाग दो, नहीं तो यहीं पर छोड़ दीजिए। तो लगभग अगर भाग दे ही देते हैं तो कितना आएगा, देखो सात दूनी चौदह बचा एक, सात दूनी चौदह जीरो, तो दो सौ बीस मिलीमीटर, मिलीमीटर स्क्वायर आएगा उस कैप्सूल का पृष्ठीय क्षेत्रफल। इस प्रकार आपका छठा प्रश्न कंप्लीट होता है। देखिए कितना आसान है प्यारे बच्चों, केवल आपको डायग्राम की मदद से लगाना है बस। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करते हैं सातवें प्रश्न की। प्यारे बच्चों सातवां प्रश्न आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कर रहा है कि कोई तंबू एक बेलन के आकार का है जिसके ऊपर कोई एक शंकु अध्यारोपित है, जैसा कि आपको चित्र में दिखाई पड़ रहा है। यदि बेलनकार भाग की ऊंचाई क्रमशः दो दशमलव बेलनकार भाग की ऊंचाई और व्यास क्रमशः दो दशमलव एक मीटर और चार मीटर है, मतलब बेलनकार भाग की ऊंचाई, तो यहां लिखना चाहें तो हम लिखेंगे कि बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई h इक्वल टू चार मीटर दिया है। आगे क्या करा भाई, बेलन का व्यास, बेलन का व्यास, बेलन का जो व्यास है वो कितना है, दो दशमलव एक मीटर। तो व्यास एक है तो त्रिज्या आधा हो जाएगी, तो बेलन का त्रिज्या, बेलन का त्रिज्या हो जाएगी दो दशमलव एक बटे दो, तो यहाँ एक दशमलव दो एक के दो हो जाएगा। तो लगभग अगर हम कहें तो क्या आ जाएगा, आप दो से डिवाइड कर लीजिएगा प्यारे बच्चों, तो या तो आप डायरेक्टली लिख दो दो दशमलव एक बटे दो, आप कहीं हल करने में आसान हो जाएगा। ठीक, बेलन की त्रिज्या आ गई। अब आगे क्या करा, आगे करा यदि शंकु की तिर्यक ऊंचाई दो दशमलव आठ मीटर हो, मतलब शंकु की तिर्यक ऊंचाई जिसे हम एल से व्यक्त करते हैं, तो तिर्यक ऊंचाई एल इक्वल टू आ जाएगा दो दशमलव आठ मीटर। ठीक, आगे करा तो इस तंबू को बनाने में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल, मतलब इस तंबू को बनाने में कैनो कितना कैनो कपड़े लगेंगे उसका क्षेत्रफल बताना। यदि 500 प्रति मीटर स्क्वायर की दर से, यदि एक मीटर स्क्वायर कैनवास का दाम, कैनवास का दाम, कैनवास का मूल्य 500 रुपए है, आगे कह रहा है 500 रुपए है, तो तो पूरे कैनवास की लागत कितनी होगी। ध्यान देना है, जो तंबू का आधार है वो कैनवास से नहीं ढका, मतलब ये आधार कैनवास से नहीं है, ये आधार कम है, इस बात को हम ध्यान देंगे। अब हमसे क्या करा, ध्यान से अगर समझें तो सबसे पहले मुझे पूरे कैनवास का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा प्यारे बच्चों, कैनवास का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। और बिल्कुल आसान तरीके से हम कैनवास का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो भाई पूरे कैनवास का तो लिखेंगे क्या, तंबू बनाने में, तंबू बनाने में लगे कैनवास, लगे कैनवास का क्षेत्रफल। तो कैनवास का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, उसमें दो चीजें हैं, बेलनकार भाग का क्षेत्रफल, बेलन का क्षेत्रफल ठीक, प्लस शंकु का क्षेत्रफल, शंकु का क्षेत्रफल। अब बेलन का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एच और शंकु का होता है पाई आर एल, ठीक। टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात आर, आर आपने निकाला अभी यहाँ देखिए दो दशमलव एक बटे दो इंटू एच, एच एच यहाँ है, एच कितना है चार प्लस पाई, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की वैल्यू दो दशमलव एक बटे दो, एल, एल आपने दिया है दो दशमलव आठ। चलिए ध्यान से देखिए अब क्या करना है, अगर आपको पॉइंट हटाना है तो हटा दीजिए, जैसे ये पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ जीरो लग जाएगा और ये पॉइंट हटाएंगे यहाँ जीरो और ये पॉइंट यहाँ दस, ठीक। अब केवल आपको कैंसिल करना बस, दो दहम में कितना होगा बीस होगा, ठीक, कैंसिल हो गए। ध्यान से देखिए अब क्या, ग्यारह दूनी बाईस तो भाई पांच दूनी दस, चलिए कितना हो गया, तो आपके पास इधर बचा ग्यारह गुने इक्कीस गुने चार बटे सात पचे पैंतीस, ये बचा प्लस। अब इधर जैसे कि आ, क्या करेंगे, जैसे कि मैं बात करूं सात के सात, सात चौके अट्ठाईस कट गए, ठीक, सात की यहां से कैंसिल हो गई। अब आगे ध्यान दीजिए, ग्यारह दूनी बाईस तो दस दूनी बीस हो गए, ठीक। अब दो दूनी चार तो पांच दूनी दस, दो एक के दो, दो पंचे दस, ठीक। तो ग्यारह गुणे इक्कीस, ग्यारह गुणे इक्कीस और पांच पचे पच्चीस, ठीक, ये आपके पास बचा। अब गुणा करेंगे ग्यारह गुणे इक्कीस गुणे चार करेंगे और उधर ग्यारह गुणे इक्कीस, तो ग्यारह गुणे इक्कीस गुणे चार कर तो नौ सौ चौबीस, नौ सौ चौबीस बटे पैंतीस प्लस ग्यारह गुणे इक्कीस करेंगे तो कितना आ जाएगा दो सौ इकतीस बटे पच्चीस। डिवाइड कर देते हैं केवल, ये आ जाएगा। इसको डिवाइड करेंगे तो नौ दशमलव दो चार आएगा, इनको डिवाइड कर देते हैं, इनको डिवाइड करेंगे तो छब्बीस दशमलव चार आएगा, ठीक। जोड़ देंगे तो छब्बीस नौ कितने हो जाएंगे, तो प्यारे बच्चों इन दोनों को ऐड करेंगे तो पैंतीस दशमलव कितना आ जाएगा छह चार, पैंतीस दशमलव छह चार सेंटीमीटर दिया था, मीटर दिया था, मीटर, तो मीटर का वर्ग आ जाएगा। यानी इतना पूरे कैनवास का क्षेत्रफल होगा पैंतीस दशमलव छह चार मीटर स्क्वायर। तो गाइस पूरे कैनवास की लागत कितनी हो जाएगी भाई, एक मीटर स्क्वायर की लागत इतना है और इतने की निकालना इसका इसका गुणा कर देंगे बस।
तो ध्यान से देखना है कि पूरे कैनवास की लागत कितनी होगी भाई, पैंतीस दशमलव छह चार और गुणे क्या हो जाएगा 500, गुणे कितना हो जाएगा 500। अब भाई देखिए ये पॉइंट कटाएंगे तो 100 लगेगा, दोनों जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी पैंतीस चौसठ गुणे पांच कर देंगे तो भाई दोनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो सत्रह आठ सौ बीस रुपए आएगा। मतलब पूरे कैनवास की लागत सत्रह हजार आठ सौ बीस रुपए होगा। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो गाइज आपका स्क्रीन पे आठवां प्रश्न दिखाई पड़ रहा होगा, करा भाई ऊंचाई 2.4 सेंटीमीटर और व्यास 1.4 सेंटीमीटर वाला एक ठोस बेलन है। मतलब कहने का मतलब है कि 2.4 सेंटीमीटर ऊंचाई वाला, तो भाई बेलन की ये जो ठोस है, इस ठोस की जो ऊंचाई है वो 2.4 सेंटीमीटर है ना। आगे क्या करा है, और व्यास 1.4, मतलब व्यास 1.4 सेंटीमीटर। तो भाई व्यास जब 1.4 है तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, आधी हो जाएगी ना। तो क्यों ये पूरा यहां से यहां तक लगा दिए भाई, यहां ध्यान से देखिए, यहां होना चाहिए था यहां से लेके यहां तक की, मतलब त्रिज्या आपकी यहां से यहां तक होनी चाहिए, ठीक ऐसे। ठीक, अब ध्यान से आगे समझिए, आगे का रहा है ठोस बेलन में से इसी ऊंचाई और इसी व्यास का एक शंक्वाकार खो, खोल काट लिया जाता है। मतलब इस पूरे बेलन में से ये जो मैंने किया है डिजाइन, ये इतना शंक्वाकार खोल काट कर को काट लिया जाता है। शेष बचे ठोस का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। शेष बचे ठोस का क्या ज्ञात करना है प्यारे बच्चों, क्षेत्रफल ज्ञात करना। बिल्कुल आसान तरीके से हम क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। सोचो भाई ये काटा गया है तो इसमें तो इतनी डिजाइन तो बनी होगी ना, इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, ये अर्धगोले का क्षेत्रफल होगा और साथ में पूरे बेलन का होगा। ठीक, इस बात को ध्यान देना। क्या करा है कि भाई पूरे शेष ठोस का क्षेत्रफल निकालना है, तो शेष ठोस ठोस का क्षेत्रफल निकालने के लिए आपके पास केवल केवल तीन चीज ध्यान देना है, एक बेलन का, एक शंकु का, एक आधार का, बस। ठीक, चलिए शुरुआत करते हैं। पूरे ठोस का क्षेत्रफल, शेष ठोस का क्षेत्रफल आराम से हम ज्ञात करेंगे। शेष ठोस का क्षेत्रफल, अब भाई इसमें आ जाएगा बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, ठीक, प्लस क्या हो जाएगा, प्लस बेलन के आधार का, ये बेलन का आधार पूरा नहीं निकला है तो बेलन के आधार का क्षेत्रफल, बेलन के आधार का क्षेत्रफल और प्लस हो जाएगा शंकु शंकु का क्षेत्रफल, शंकु का क्षेत्रफल। चलिए फार्मूला क्या रखते हैं सबका। तो भाई बेलन के वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल होता है two pi R H plus बेलन के आधार का होता है पाई आर स्क्वायर, शंकु का होता है पाई आर एल। ठीक, वैल्यू रखते हैं, केवल बस ध्यान से समझना है, केवल आराम से। देखिए आर, सबसे पहले आर तो मुझे दिया है ना, आर दिया जीरो दशमलव सात सेंटीमीटर, एच हमारे पास है ये दो दशमलव चार सेंटीमीटर। केवल मुझे तिर्यक चाहिए तो तिर्यक होता है आर का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर। आर की वैल्यू कितनी है जीरो दशमलव सात का वर्ग और एच का वर्ग कितना दो दशमलव चार। ठीक प्यारे बच्चों ध्यान से देखिए, अब हम क्या करते हैं कि भाई जीरो दशमलव सात का वर्ग करेंगे तो जीरो दशमलव चार नौ आ जाएगा और इनका वर्ग करेंगे तो इनका वर्ग करेंगे तो पांच दशमलव सात छह आ जाएगा। ठीक, इनको जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों छह दशमलव दो पांच। इनका हम वर्गमूल निकालेंगे तो दो दशमलव पांच आएगा, यानी एल की जो वैल्यू है वो दो दशमलव पांच आई, जो तिर्यक ऊंचाई आई वो एल आ गई। ठीक, अब हम आराम से वहां रखते हैं सब में। आइए टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर आर आपने निकाला जीरो दशमलव सात, कितना जीरो दशमलव सात इंटू एच, एच कितना दो दशमलव चार, फिर प्लस पाई की वैल्यू बाईस बटे सात है ही है, आर आर की वैल्यू जीरो दशमलव सात गुने जीरो दशमलव सात प्लस पाई, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की वैल्यू जीरो दशमलव सात, एल की वैल्यू दो दशमलव पांच। अब केवल आपको हल करना है, ध्यान से देखिए, ये जो पॉइंट है बटे दस कर दीजिए, ये पॉइंट बटे दस कैंसिल हो जाएंगे, सात से सात कैंसिल हो जाएगा, दो पंचे दस हो जाएगा। और यहां से देखिए, यहां से देखिए प्यारे बच्चों, तो अगर हम कटाना चाहे तो ये बारह दूनी चौबीस हो जाएगा और पांच दूनी क्या हो जाएगा दस हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट स्टेप हम यहाँ लिखेंगे अगला, ये पॉइंट काट के बटे दस लग जाएगा और ये वाला पॉइंट काट के बटे दस, सात से ये सात कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस, पांच दूनी कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। ठीक, अब नहीं करेंगे कोई, यहां से पॉइंट काट के ये बटे दस, ये ये कट जाएंगे, ये पॉइंट कटा के बटे दस, यहाँ ग्यारह दूनी बाईस, पांच दूनी दस। ठीक, पांच के पांच, पांच पचे पच्चीस, पांच एक के पांच, पांच दूनी दस। ठीक, अब जो बचा है वो पहले लिखो, यहाँ बाईस बचा है, गुणे क्या बचा है भाई बारह बचा है, और नीचे पांच पचे कितना पच्चीस बचा है। ठीक, प्लस ग्यारह ग्यारह गुणे सात बचा है, नीचे पांच गुणे दस बचा है, प्लस ग्यारह वहां बचा है, बटे कितना बचा दो। अब केवल हल करना है भाई, बारह दूनी कितना आ जाएगा चौबीस, बारह दूनी चौबीस, दो छब्बीस बटे पच्चीस, पांच दम में पचास, यहाँ सतहत्तर बटे पचास और ग्यारह बटे दो। अब इन सबको आप डिवाइड करोगे और डिवाइड करके हल करोगे तो पूरा आ जाएगा सत्रह दशमलव छह। आइए नहीं तो हम एक बार देख ही लेते हैं। दो सौ चौसठ डिवाइड करेंगे भाई पच्चीस से तो दस दशमलव पाँच छः आएगा, दस दशमलव पाँच छः। इनको डिवाइड करेंगे, उनको डिवाइड करेंगे तो सतहत्तर भागी कितना पचास करेंगे तो एक दशमलव पाँच चार आएगा, प्लस ग्यारह डिवाइड जब हम दो से करेंगे तो वही पाँच दशमलव पाँच आएगा। इनको जोड़ देंगे, सारे को जब हम प्लस कर देंगे तो क्या मिल जाएगा जानते हैं, सारे को प्लस करेंगे भाई सत्रह दशमलव छः आ जाएगा, दस पाँच पंद्रह लगभग सत्रह दशमलव छः सेंटीमीटर वर्ग। तो इस प्रकार आप इसको हल कर सकते हैं। देखिए कितना आसान है, केवल आपको सवाल को पकड़ना है कि आपसे कह क्या रहा है, आप आसान तरीके से निकाल लेंगे। अब आपके मन में ये प्रश्न चला होगा कि यार ये शंक्वाकार ठोस तो काट के बाहर कर लिया गया तो भी इसका क्षेत्रफल, भाई काटे हो तो ये तो डिजाइन इसी में बनी है ना, इतना तो इसी में इसी ठोस से निकाले हो काट के, तो उसका भी तो निकालना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों इस प्रकार आपका आठवां नंबर कंप्लीट होता है। अब हम बात करेंगे इस सेशन की, इस क्लास की लास्ट सवाल नौवें अध्याय नौवें सवाल की। अगर अभी तक आपने वीडियो को शेयर नहीं किया है तो प्यारे बच्चों दोस्तों आप इस क्लास को सभी कक्षा दस वाले क्लास बच्चों के पास शेयर एक बार जम के जरूर कीजिए। नौवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों, क्या करा, लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोलाकार खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई। मतलब प्यारे बच्चों इस ठोस बेलन में से एक अर्धगोला इधर से एक अर्धगोला उधर से काट कर निकाल कर एक ठोस बनाया गया है, जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर हो और आधार की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर हो तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए ठोस का। तो भैया हम ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बहुत आसान तरीके से निकाल लेंगे। चलिए, ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो भैया इसका फॉर्मूला क्या होगा? सबसे पहले बात बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक, और प्लस क्या होगा, प्लस आ जाएगा दो अर्धगोले का, दो अर्धगोले का। अब फार्मूला रख देते हैं, बेलन का होता है टू पाई आर एच और उसका होता है दो और अर्धगोले का होता है टू पाई आर स्क्वायर, तो गुणा कर देंगे तो टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात आर, आर कितना है तीन दशमलव पाँच और एच कितना है प्यारे बच्चों, एच आपकी दस है, ठीक, प्लस दो गुणे यहाँ दो, पाई का मान बाईस बटे सात, बाईस बटे सात, ये पाई का मान बाईस बटे सात, आर, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों तीन दशमलव पाँच है, दो बार गुणा कर देंगे तीन दशमलव पाँच। देखिए पॉइंट कटाएंगे बटे दस, ये वाला पॉइंट कटा के बटे दस कर देंगे, ठीक, और ये वाला पॉइंट कटा के बटे दस, ये दस से दस कैंसिल होगा, सात एक के सात, सात पच्चे पैंतीस, ठीक, सात के सात, सात पच्चे पैंतीस हो जाएगा, ठीक।
दो एक के दो, दो पंचे दस, ये पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, ठीक, दो पंचे दस और पाँच सते पैंतीस, मतलब बाईस और इधर सात बचा है, इधर इतना बचा है, तो दो गुणे बाईस गुणे पाँच प्लस उधर बाईस और गुणे क्या बचा है सात। चलिए गुणा करते हैं तो बाईस पंचे एक सौ दस, एक सौ दस गुणे दो कर देंगे तो दो सौ बीस प्लस इधर आ जाएगा एक सौ चौवन, जोड़ देते हैं तो भाई चार पाँच दो सात दो एक तीन, तीन सौ चौहत्तर सेंटीमीटर वर्ग आएगा। इस प्रकार इस ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल इस प्रकार निकल के आता है। तो प्यारे बच्चों इसी सवाल के साथ प्रश्नावली तेरह दशमलव एक समाप्त हो गया। मिल आई होप कि आज की आपके प्रश्नावली में जितने सवाल थे सारे सवाल आपके क्लियर हो गए होंगे प्यारे बच्चों, और ध्यान से इन सभी सवालों को पढ़िएगा, आपके एग्जाम में यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज समझ जरूर आया होगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रश्नावली तेरह दशमलव दो के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए प्यारे बच्चों। और काफी दिन तक क्लासें नहीं आई थी, थोड़ा सा हम लोग ऑनलाइन से ऑफलाइन में व्यस्त हो गए थे प्यारे बच्चों, इसीलिए क्लासें नहीं मिल पाई थी, परंतु क्लासें आपकी मिलेंगी, आपके एग्जाम से पहले क्लास आपकी पूर्ण होनी है प्यारे बच्चों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you all dear student. और प्यारे बच्चों लास्ट इंफॉर्मेशन यही है कि अपनी पढ़ाई में जरा सा भी कमी ना करें, क्योंकि प्यारे बच्चों इस बार आपका जो है पेपर बहुत ही सख्ती से होने वाली है, ठीक। तो आप उम्मीद करते होंगे कि हम उम्मीद करते हैं प्यारे बच्चों को आप अपनी पढ़ाई जरूर तैयार, अपनी पढ़ाई पे मन जरूर लगाए होंगे। Thank you.